हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 70th BPSC के लिए मैं एक सीरीज चला रहा हूँ। यह इस सीरीज का यह सातवां सीरीज है, ये सातवां पार्ट है 70th BPSC के लिए। इस सीरीज में मैं डिस्कस करूंगा, हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि India जो है एसकेए project में शामिल हो गया है। यह एक international project है, स्क्वायर किलो एरे project है ना, किलोमीटर अरे। Predator drone जो है विश्व का सबसे खतरनाक ड्रोन, जिसको शिकारी ड्रोन भी बोला जाता है हिंदी में, वह India में यूएसए की तरफ से आ गया है, उसका साइन हो चुका है डील। विश्व में पहला three D printed brain tissue भी कर लिया गया है, जो कि ब्रेन का टिश्यू होता है, कई सेल मिलके एक टिश्यू बनते हैं, ऊतक बनते हैं, तो वह टिश्यू भी थ्री डी प्रिंटेड से प्रिंट कर लिया गया है। तो ये तीनों चीज अभी हम एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं क्या, SKA project. India joined SKA project है, दुनिया का सबसे बड़ा radio telescope है। याद रखिएगा, radio telescope मींस वह टेलीस्कोप जो रेडियो वेव से काम करता है, रेडियो वेव को डिटेक्ट करता है। क्लियर। अब हम आते हैं India एसकेए project में ज्वाइन किया। India बहुत पहले से उसके साथ काम कर रहा, लेकिन फॉर्मली रूप से, औपचारिक रूप से वह इस स्क्वायर किलोमीटर ऐरे project में शामिल हो गया है। यह एक international scientific collaboration project है, यानी अ, क्या इसको बोलेंगे, अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक सहयोग से बना है। इसमें India ने 1250 करोड़ रुपए दिए हैं इसके कंस्ट्रक्शन के लिए। अभी कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ है, उम्मीद है कि अगले साल 25 में कंस्ट्रक्शन हो जाएगा। 22 से यह शुरू हुआ है। क्लियर। तो इसमें India ने 1250 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं, जो वित्त पोषण योगदान के रूप में काम करेगा, यानी शामिल है। क्लियर। चलिए अब आते हैं कि जो एसकेए project है, साइंटिफिक project है, इसके अलावा India कौन-कौन से साइंटिफिक project में शामिल है। तो यह पहला जो है ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्टर है ना, इसका पूरा नाम है LIGO laser interferometer gravitational wave observatory. यह नेटवर्क है, इसमें India शामिल है। यानी India में तो बन भी रहा है या महाराष्ट्र में, है ना। या क्या करता है, ग्रेविटेशनल यानी गुरुत्वा त-, अ, अ, क्या बोलते हैं उसको, गुरुत्वाकर्षण तरंग को डिटेक्ट करता है। या आपके BPSC में पूछ चुका है लाइगो के बारे में। तो पहला। दूसरा जो है ITR project, international thermonuclear experimental project में या साथ रिएक्टर project में जो न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर सॉरी यहां पे फ्यूजन होगा, नहीं नहीं फ्यूजन ठीक है, सनलाइन को फ्यूजन बोलते हैं, न्यूक्लियर, अ, फिजन बोलते हैं विखंडन को। तो न्यूक्लियर फिजन यानी संलयन पे है, जो सूर्य में एनर्जी होता है, दो छोटे छोटे नाभिक जुड़ के एक नाभिक बन जाते हैं, नाभिक यानी न्यूक्लियर बन, न्यूक्लियस बन जाते हैं। तो इसमें हाइड्रोजन दो जुड़ के हीलियम बन जाता है। तो या इसी को, इसी project को, इसी तरह के मेथड को आर्टिफिशियल सन भी बोलते हैं। आगे कहीं आएगा तो मैं थोड़ा सा डिस्कस करूंगा, जिसमें चाइना वगैरह, साउथ कोरिया, यूके वगैरह कर लिया, यानी धरती पे भी सन बनाने की व्यवस्था हो रही है। तो दो, तीसरा जो है लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, यानी यह पार्टिकल फिजिक्स का गॉड पार्टिकल, ये भी पूछ चुका है आपके बीपीएससी में, प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे, मैं देखा हूं, है ना। तो यह शक्तिशाली कण त्वरक है लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर एलएचसी, इसमें भी India भागीदारी है। तो अगर आपसे पूछे कि निम्नलिखित में कौन India भागीदारी है, तो एसकेए में अभी project में शामिल हो चुका, लाइगो में है, ईटर में है और एलएचडी में है। क्लियर? चलिए इस तरह है, यहाँ पे बन रहा है लाइगो, यहाँ महाराष्ट्र में बन रहा है, और यह आपका ऑपरेशनल प्लांट है लाइगो हैनफोर्ड, लाइगो लिविंगस्टिक या वीरगो, है ना। तो यह India में बन रहा है लाइगो। क्लियर? यह हो गया आपका क्या बोलते हैं ईटर, और यह हो गया आपको एलएचडी। क्लियर? चलिए अब एसके के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। शुरू में ऐसा व्यवस्था किया गया था एसए को वन स्क्वायर किलोमीटर करने का, लेकिन बाद में इसको बढ़ाकर वन मिलियन यानी दस लाख स्क्वायर किलोमीटर कर दिया गया। लेकिन अभी भी इसका नाम पहला वाला ही है, स्क्वायर किलोमीटर ऐरे, है ना। पहले था वन स्क्वायर किलोमीटर में, अब क्या है, यह बहुत अंटीना है, यानी एक अंटीना नहीं है, एक एक बड़ा सा टेलीस्कोप नहीं है, यह बहुत सारे अंटीने है, थाउजेंड अंटीना है जो एक सिंगल यूनिट की तरह काम करेगा, है ना। कोई बड़ा टेलीस्कोप नहीं है, एकदम बड़ी इकाई के रूप में हजारों डिश अंटीना का संग्रह होगा जो रेडियो तरंग को इकट्ठा करेंगे, है ना, और वह डिटेक्ट करेंगे अपना यूनिवर्स के बारे में, पता करेंगे कि यूनिवर्स में क्या हलचल हो रहा है, कौन सा यूनिवर्स ऑब्जेक्ट कहाँ पे है। क्लियर? इस तरह का यह होगा। देखिए हजारों डिश लगे हुए हैं जो कि डिटेक्ट करेंगे, इसलिए विश्व का सबसे बड़ा टेलीस्कोप माना जाता है। ऐसे भी पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से विश्व का बड़ा टेलीस्कोप कौन है। क्लियर? अब हम आते हैं, या इसका जो अंटीना है दो सौ अंटीना जो है साउथ अफ्रीका में है, और लगभग इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार lakh one lakh thirty thousand antenna Australia में है, वहां जहां कम पॉपुलेशन है, स्पार्सली पॉपुलेटेड जगह में। यह दिसंबर दो हज़ार बाईस से शुरू हो गया और उम्मीद है कि अगले साल पच्चीस तक यह पूरा हो जाएगा। इसकी जो क्षमता है वह जो वर्तमान टेलीस्कोप है उससे पाँच से साठ गुना पावरफुल शक्तिशाली यह टेलीस्कोप है, जो भी अभी एग्जिस्टिंग radio telescope है, रेडियो वेव को डिटेक्ट करेगा।
क्लियर? तो या इसीलिए इसको स्क्वायर एरे टेलीस्कोप बोला गया है। अब हम आते हैं Predator drone, शिकारी ड्रोन। यह दुनिया का सबसे खतरनाक ड्रोन है जो अब India में आएगा। क्लियर? जब यूएस अप्रूव्ड कर दिया है थर्टी वन, इसका नाम है M Q nine B, USA का है इसलिए नाम ऐसा है। या आर्म ड्रोन है जो India में लगभग इसका दाम होगा यूएसडी डॉलर 3.99 बिलियन, ऐसा यूएसए अप्रूव कर दिया, अमेरिका ने अप्रूव कर दिया है। क्लियर? या इसलिए हुआ है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी 2023 में गए थे यूएसए, जिसके कारण यह डील साइन हुआ है, या सौदा साइन हुआ है, ड्रोन सौदा साइन हुआ है। क्लियर? यानी उस समय उसकी घोषणा की गई थी, अभी अप्रूव कर दिया यूएसए ने, ऐतिहासिक राजकीय यात्रा के दौरान की गई। क्लियर? चलिए अब इस डील के तहत क्या होगा, इस डील के तहत है ना India को 31 यानी 31 हाई एल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस यानी हाले, यानी सबसे ऊंचाई पर उड़ने वाले ड्रोन मिलेंगे। इसके अलावा नेवी को भी 15 मिलेंगे जिसको सी गार्जियन ड्रोन कहा गया है, है ना, और आर्मी और नेवी को 8-8 दिए जाएंगे। क्लियर? अब यह जो ड्रोन है, या ड्रोन या संचालित वाहन है, ड्रोन का मतलब क्या कि ऑटोनोमस होता है, यानी यूएवी भी बोलते हैं, अनमैन्ड एरियल व्हीकल, यूएवी भी बोलते हैं, या, या नीचे से कंट्रोल करके चलाया जाता है इसको, यानी स्वायत्त रूप से या उड़ सकते हैं, दूर से संचालित हो सकते हैं, है ना, fly autonomously and be pilot piloted remotely, यानी दूर से ही कंट्रोल संचालित किए जा सकते हैं। और इस पे पेलोड भी जा सकते हैं जो घातक भी हो सकता है, गैर घातक पेलोड ले जा सकते हैं यह ड्रोन, इसीलिए इसको शिकारी ड्रोन यानी Predator drone भी बोला गया है। अब थोड़ा सा इसका खूबी देख लेते हैं, एम क्यू थर्टी नाइनटी एट। अब आपसे पूछ सकता है एम क्यू नाइनटी एट क्या है, तो आपको पता पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि दुनिया का सबसे खतरनाक ड्रोन है। या जो है होराइजन में भी डोल उड़ सकता है, यानी होराइजन में इस तरह से करके उड़ सकता है, और या सैटेलाइट से भी गाइड हो सकता है वाया सैटेलाइट से, और या 30 घंटे तक उड़ सकता है, है ना। या civil air space, joint force, civil authority, और या कोई चीज डिलीवर भी कर सकता है रियल टाइम सिचुएशनल अवेयरनेस में, है ना। इसके अलावा इंटीग्रेट करेगा हमारे मैरीटाइम इंटेलिजेंस को, सर्विलेंस को, रिकनेसेंस कैपेबिलिटी को, या रियल टाइम सर्च और पेट्रोल करेगा। कोई अगर घटना होता है तो सर्च कर लेगा, चूंकि पायलट लेस है। Above and below the ocean surface, ocean वाला सी गार्जियन वाला भी अंदर भी खोज सकता है, यानी 30 घंटे से अधिक समय तक उपग्रह के माध्यम से क्षितिज पर उड़ान भरने के लिए डिजाइन किया गया है, है ना। इसके अलावा यह संयुक्त बल, नागरिक अधिकारियों, वास्तविक समय स्थित स्थिति जन जागरूकता पैदा करेगा, उन्नत समुद्र खुफिया निगरानी और टोही क्षमताओं के एकत्रित करेगा, समुद्र के सतह के ऊपर और नीचे, नीचे वास्तविक समय में खोज और गश्त करने को सक्षम बनाता है यह ड्रोन। कौन? M Q ninety eight sky guardian drone.
क्लियर? चलिए अब हम आते हैं, इस तरह का ड्रोन है, या 35 आवर, 30 से 35 आवर इस तरह ऑपरेट किया करेगा, 50,000 फीट है ना, can travel two, two thousand mile without refuelling है ना, कैन कैरी 17,000 केजी ऑफ पेलोड इंक्लूडिंग 450 केजी बम ले जा सकते हैं। या स्पीड है 442 किलोमीटर पर आवर, लेंथ है 36 फीट, यानी विंग स्पैन इसका 66 फीट है। क्लियर? अब हम आते हैं इस ड्रोन Technology, या तो ड्रोन सुन लिया क्या, या तो Predator drone यूएसए देगा। अब India में भी कोई ड्रोन है, आपसे पूछ सकता है नीचे ये सब नाम लिख के क्या यह ड्रोन है, ऐसा है। India में लक्ष्य और निशांत ये ड्रोन का नाम है, या अनमैंड एरियल व्हीकल यानी मानव रहित हवाई व्हीकल है, एयर में चलता है। या कौन? डीआरडीओ डेवलप किया, डीआरडीओ है ना। गो black kite, golden hawk, Pushpak, ये सब क्या है? या मिनी माइक्रो और मिनी यूएवी है जो डेवलप किया है डीआरडीओ। डीआरडीओ नेत्रा, ये भी लाइट वेट हल्का ऑटोनोमस यूएवी है जो सर्विलेंस और रिकनेसेंस ऑपरेशन में किया जाता है। डीआरडीओ रुस्तम, रुस्तम क्या है? ये भी ड्रोन है तो याद रखिएगा। या medium altitude long endurance UAV है, यानी मीडियम दूरी तक जाएगा, या, या आर्म फोर्स, आर्म फोर्स डेवलप किया है। काउंटर ड्रोन सिस्टम यह भी डेवलप डीआरडीओ ने किया। तो पूछ सकता है ये सब, चूंकि यह Predator drone तो, तो यूएसए आएगा, तो हमारे पास अपना कौन सा ड्रोन है जो इंडिजीनियस ड्रोन है, तो यह Lakshya, Nishant, black kite, golden hawk, Pushpak, Netra, Rustom है ना, ये सब अपना है। इस तरह का लक्ष्य निशांत डीआरडीओ विकसित किया, black kite, golden hawk, Pushpak DRDO, Netra DRDO, Rustom है ना, अपना है। इस तरह का ये अपना ड्रोन है सब। अब हम आते हैं कि विश्व में पहला थ्री डी प्रिंटेड ब्रेन ऊतक डेवलप किया गया। दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मस्तिष्क ऊतक डेवलप किया गया है। इसे पहले सिक्स में मैं बताऊं न्यूरालिंक, जो जो ब्रेन में चिप फिट किया गया, सक्सेसफुल फिट हुआ, सोचने से कंप्यूटर चलने लगेगा, है ना। तो इसमें क्या है कि थ्री डी प्रिंटेड ब्रेन, अब थ्री डी प्रिंटेड एक Technology है जो कि थ्री डी इमेज को प्रिंट कर देता है लेयर बाय लेयर है। तो यह जो रिसर्चर है पहला बार फंक्शनल यानी काम करने वाला three D printed brain tissue ऊतक डेवलप किया है, चला, जो कि रियल ब्रेन टिश्यू की तरह काम करेगा। अब ये कहां पे डिस्कस हुआ, सॉरी या कहां पे डेवलप हुआ है, यूनिवर्सिटी ऑफ विस्कॉन्सिन मेडिसन में, है ना, जो कि न्यूरो साइंटिस्ट इसको डेवलप किए हैं। और न्यूरो साइंटिस्ट को यह टूल देता है कि यह किस तरह ब्रेन सेल और other part of the human brain develop करता है। जो कि देखिएगा अल्जाइमर और पार्किंसन डिजीज में क्या हो जाता है कि ब्रेन से सिग्नल को हमारा बॉडी कैच नहीं कर पाता, समझ नहीं पाता है रियल टाइम में। इसलिए क्या होता है, अल्जाइमर पेशेंट को प्रॉब्लम होती है, अगर हाथ हिला तो हिलते ही रह जाएगा। तो अब यह अगर उस तरह का प्रॉब्लम उनको होता है तो यह three D printed brain tissue से उनको ठीक किया जा सकता है। उनका ब्रेन जो भी एबनॉर्मल ब्रेन टिश्यू होगा उनको रिप्लेस करके इसे रिप्लेस करके या लगाया जा सकता है, है ना। पहला कार्यात्मक थ्री डी प्रिंटेड मस्तिष्क मस्तिष्क ऊतक बनाया गया है, क्लियर, जो कि अल्जाइमर और पार्किंसन जैसे बीमारियों के इलाज के बेहतर तरीके सामने आ सकते हैं इससे, क्लियर। अब हम देखिए, आप जानते हैं टू डी पेज का प्रिंट होता है उसको टू डी बोलते हैं, इस तरह का प्रिंटिंग हुआ थ्री डी, और थ्री डी प्रिंटेड में अगर मोशन आ गया ना, that is called four D, four D printed. इसलिए बता दिए कि कहीं four D, four D printed आपको पूछ सकता है। यानी थ्री डी प्रिंटिंग में इनर्ट मटेरियल होता है, इसमें स्टैटिक स्ट्रक्चर होता है। फोर डी प्रिंटेड में यही मटेरियल स्मार्ट करके उसमें स्टिमुलाई डाल देते हैं, यानी मोशन डाल देते हैं, सेंसर वगैरह लगा देते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, फोर डी प्रिंटेड। अब टू डी तो समझ लें, पेपर ऊपर जो होता है टू डी प्रिंटेड होता है। अब इस तरह थ्री डी प्रिंटिंग में लेयर बाय लेयर करते हैं। देखिए अब ह्यूमन का फोटो है तो ये लेयर बाय लेयर, आजकल तो India में पोस्ट ऑफिस भी बन गया है थ्री डी प्रिंटेड से, स्पेन वगैरह में तो पेडेस्ट्रियन भी थ्री डी प्रिंटिंग से बन रहा है, है ना। तो इस तरह लेयर बाय लेयर करके देखिए, इसमें कहीं जोड़ा हुआ है, कुछ मॉड्यूल नहीं है, एक बार तैयार कर देता है। तो ब्रेन वगैरह भी तैयार हो रहे हैं थ्री डी प्रिंटेड से। तो जो मटेरियल चाहिए, अब इसमें क्या करते हैं, अगर ह्यूमन का अंग है तो उसमें क्या करते हैं, स्टेम सेल लेके और उसी से प्रिंट कर देते हैं, उसी से बना देते हैं। स्टेम सेल क्या होता है, वह सेल होता है जिसमें रीग्रो करने की कैपेसिटी होती है। जैसे अगर हम लोग जाइगोट बनते हैं, हम लोग का जन्म हुआ है तो क्या होता है, एक सेल से हुआ है, अभी हम क्या है कि बिलियन सेल बन गए, तो यह डिवाइड होते होते इतना सेल बन गया है, इसी एक सेल से सब ऑर्गन सिस्टम बना। और अब कुछ बनने के बाद में यह सेल बॉडी में स्टोर हो जाते हैं, जिसमें एबिलिटी होता है अंग बनाने का, उसी को स्टेम सेल बोलते हैं। अगर कहीं आया आगे तो मैं इसको बताऊंगा, है ना, डिटेल्स। तो स्टेम सेल से इसको या प्रिंट करते हैं। इस तरह थ्री डी प्रिंटिंग में मटेरियल स्टैटिक स्ट्रक्चर और फोर डी प्रिंटिंग में क्या होता है, स्टिमुलाई डाल देते हैं जो कि डायनेमिक हो जाता है, उसमें गतिशीलता आ जाती है। मान लीजिए कि थ्री डी प्रिंटेड से एक बांह बनाया, किसी का बांह कट गया है, हाथ कट गया, तो बांह बना दिया, उसको फिट भी कर दिया थ्री डी प्रिंटेड। लेकिन अगर उसमें सेंसर वगैरह डाल दिया जो ब्रेन के जो जो कि इसके सिग्नल को डिटेक्ट करे, तो वहीं फोर डी प्रिंटिंग हो जाता है। क्लियर। तो इसका क्या एप्लीकेशन है थ्री डी प्रिंटिंग का? अभी कंस्ट्रक्शन में एप्लीकेशन हुआ। अभी हम बताएं कि India का पहला three D printed post office Bengaluru में बनाया गया है। तो ये भी पीटी अलर्ट है। पूछ सकता है कि India का पहला three D printed post office कहाँ है, तो बेंगलुरु में। विश्व का पहला थ्री डी प्रिंटेड पेडेस्ट्रियन यानी पैदल चलने वाला ब्रिज जो पुल होता है वह स्पेन में बनाया गया। इसके अलावा मेडिकल और डेंटल में खूब ही इसका यूज होता है, दांत वगैरह बना के, है ना, इसका यूज किया जाता है डेंटल एलाइनर को ठीक करने के। क्लियर। इस तरह थ्री डी भारत का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर बेंगलुरु में बनाया गया, पहला पैदल यात्री पुल स्पेन में बनाया गया है, है ना। इसके अलावा मेडिकल और डेंटल में इसका खूब उपयोग होता है। क्लियर। इस तरह यह India का बेंगलुरु वाला पहला कैम्ब्रिज लेआउट भारतीय डाक यह बनाया गया है, है ना। इस तरह Brain Tissues बनाया गया है जो हमारे बॉडी पार्ट से या कम्युनिकेशन करेगा। तो यही सब अभी हम डिस्कस किए। क्या तीन एसकेए project में देखें कि एसकेए project क्या है, या इंटरनेशनल साइंटिफिक project है। इसके अलावा India ने किसके किसके साथ जुड़ा हुआ है, लाइगो, इसके अलावा ईटर भी देखे, इसके अलावा एलएचडी देखे, है ना, चार। तो इसमें से ई पूछ चुका है, एलएचडी भी पूछ सकता है, गॉड पार्टिकल ए नहीं पूछा है और ए नहीं पूछा, तो मे भी संभावना ये पूछ सके जो ये न्यूज में है। शिकारी ड्रोन, शिकारी ड्रोन के अलावा अपना ड्रोन भी हमने देखा, शिकारी ड्रोन क्या है, है ना। इसके अलावा अपना ड्रोन दे रहा लक्ष्य सीता, लक्ष्य निशांत, ब्लैक काइट, है ना। इसके अलावा थ्री डी प्रिंटिंग में, थ्री डी प्रिंटिंग के अलावा मैंने फोर डी प्रिंटिंग भी आप लोगों को बता दिया कि इसमें थ्री डी में अगर डायनेमिज्म आ जाए यानी गतिशीलता आ जाए, उसमें सेंसर लगा दिया जाए, तो दैट वुड बिकम व्हाट, तो क्या बन जाता है, फोर डी प्रिंटिंग। ये सारे मैं अपने टेलीग्राम चैनल TiwariGeneralStudy है उस पर डाल दूंगा, वहां से आप लोग देख सकते हैं, इसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.